Hockey विश्व कप की शुरुआत कल से होने वाला है। अब इसमें भारत का कैसा परफॉर्मेंस रहेगा, इस विषय पे हमारे साथ बात करने के लिए पूर्व ओलंपियन और पूर्व hockey प्लेयर मनोहर टोपनो जी हैं।
इस बार भारत का जो <clears throat> हम टीम देखे हैं बहुत ही अच्छा से प्रैक्टिस की है और बहुत सारा टूर्नामेंट भी ए, ए, टूर्नामेंट में इस ए, बहुत अच्छा रिजल्ट दिया है। इस हिसाब से हम
पिछले बार की तैयारी भी काफ़ी अच्छी थी, लेकिन टीम सेमीफाइनल तक भी नहीं पहुंच पाई। ये लगातार मैं कह सकता हूं कि दो उन्नीस सौ पचहत्तर के बाद कोई ऐसा मौका नहीं हुआ जिसमें टीम सेमीफाइनल तक पहुंची हो। क्या लगता है इस बार जिस तरह से तैयारियां हैं भारत की, सारे जो सुविधाओं की बात करें तो सुविधाएं भी दी गई हैं, तो क्या ये कहा जा सकता है कि इस बार टीम उस कदम तक पहुंचेगी?
इस बार जो भी इन लोग ट्रेनिंग का प्रोग्राम या जो भी इनको जरूरी थी सब पूरा किया गया है। इस बार ऊपर से नीचे तक हम टीम भी देख लिए हैं, बहुत अच्छी है और प्लेंटी कॉर्नर से लेकर सब कुछ बहुत अच्छा प्रैक्टिस की है। हमको लगता है कि इस बार तो पक्का फाइनल पहुंचेगी ही पहुंचेगी।
जो आप जिस ग्रुप में भारत को रखा गया है उसमें इंग्लैंड है जो कि रैंकिंग में एक पायदान आगे है भारत से, उसके बाद वेल्स है, स्पेन है। तो स्पेन वेल्स तो वैसे काफ़ी पायदान में पीछे है, लेकिन इंग्लैंड की बात करें और स्पेन की बात करें तो दोनों भारत को काफ़ी टक्कर देते हुए नजर आए हैं। जितने भी अगर पुराने मैचेस को हम लोग देख ले, उसको तुलना की जाए अभी के मुकाबले, तो क्या लगता है भारतीय टीम चुनौती दे पाएगी इन टीमों को?
इंडिया टीम जो अभी फिलहाल खेली है इंग्लैंड के साथ में भी, उसके साथ में अच्छा खेली है और अच्छा मार्किंग से वो लोग रिजल्ट भी मिला है इनको।
क्या लग रहा है कौन से प्लेयर का अच्छा प्रदर्शन रहेगा इस बार?
इस बार जो हमारा प्लेंटी कॉर्नर हरमनप्रीत सिंह का अच्छा परफॉर्मेंस रहेगा और हर मैच में ये स्कोर करेंगे।
तो श्रीजेश जो कीपर हैं वो गोलकीपर का भूमिका निभाते हैं, तो क्या लगता है वो उनका जिस तरह से ओलंपिक में उन्होंने अपनी भूमिका अदा की थी और बहुत सारे गोल सेव किए थे, तो इस बार भी उस तरह का ही नज़ारा हमें देखने को मिल सकता है?
इस बार भी जरूर मिलेगी, क्योंकि श्रीजेश को हम शुरू से देख रहा हूं कि सबसे पुराना खिलाड़ी और तजुर्बा इतना हो गई है कि पूरा ए, ओलंपिक में जो भी खेला है उसे और अच्छा खेलेगा। ये लास्ट है इसका और लास्ट में ये पूरा दामखम लगाएगा ये।
अच्छा, एक बात सर इसमें उठता है कि लंबे समय से jharkhand के कोई भी प्लेयर का प्रतिनिधित्व नहीं रहा है इंडियन टीम में। हालांकि महिलाओं की बात करें तो महिलाएं बहुत आगे है पुरुषों के मुकाबले, तो ऐसा क्यों देखने को मिल रहा है कि भारतीय टीम में हमारे jharkhand का कोई भी खिलाड़ी नहीं है?
हमारे jharkhand का खिलाड़ी थोड़ा सा एक ओलंपिक खेल लेते हैं, कुछ इंटरनेशनल खेल लेते हैं, उसके बाद में ए, अपने आप मेरा भी वही ये था कि अरे अब तो ओलंपिक खेल गया, आपको हमको क्या खेलना है, अब छोड़ो, जोश हट जाता है, जोश हम लोग खुद तोड़ देते हैं। तो ऐसे कभी नहीं सोचना चाहिए। जब तक मौका मिलता है, जब तक आपका कला है, ए, बने रहना चाहिए और प्रैक्टिस करते रहना चाहिए, खेलना चाहिए।
सर, एक और उपलब्धि है कि भारत में और भारत के उड़ीसा में बनाया गया है वर्ल्ड का सबसे बड़ा hockey स्टेडियम। इसको कितना बड़ा अपॉर्चुनिटी के रूप में देखते हैं भारतीयों के लिए, क्योंकि hockey यहाँ का राष्ट्रीय खेल है और यहाँ पर ही देश का सबसे बड़ा स्टेडियम बनाया गया है। अब यहाँ के जो लोग हैं, यहाँ के खिलाड़ी हैं, उनके लिए कितना बड़ा मौका समझते हैं इसको?
इसको हम यही समझते हैं कि जैसे उड़ीसा के जो ए, गेम है, उड़ीसा की जो सरकार है वो इतना ध्यान दिया हुआ है हमारे hockey के चलते, hockey के लिए हम तहे दिल से उसको धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि हमारी वर्ल्ड में पहली बार इतना बड़ा स्टेडियम बना हुआ है। और यही स्टेडियम ही नहीं, पूरा उड़ीसा में ए, कल परसों ही हम लोग बात कर रहे थे तो ये लोग बता रहे हैं पूरा पंचायत में ये ग्राउंड, hockey का ग्राउंड बनाया बनाया जा रहा है, ए, ब्लॉक लेवल में पूरा ए, ए, स्टेडियम बनाया जा रहा है। तो इससे अच्छा, इससे ज़्यादा और क्या हो सकती है। हम तो चाहता हूँ कि हमारे उड़ीसा सरकार जब इतना कर सकते तो हमारे हिंदुस्तान इतना बड़ा है, हर हिंदुस्तान को हर स्टेट में स्टेडियम होना चाहिए अच्छा से अच्छा, और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे hockey खिलाड़ी लोग को फ़ायदा मिले, ऊपर चढ़े, और तभी हमारे hockey खिलाड़ी ऊपर तक जा सकते हैं और हमारी हिंदुस्तान की नाम रोशन करेंगे।
अच्छा, jharkhand को उड़ीसा से क्या सीख लेना चाहिए? जिस तरह से हो, hockey में उड़ीसा इतना सपोर्ट करता है भारतीय टीम को, अपने टीमों को, jharkhand को भी बढ़ चढ़कर आगे आना चाहिए।
ये बगल में है हमारे उड़ीसा, ज़्यादा दूर नहीं है, और हमारे jharkhand सरकार को भी सीखना चाहिए कि उड़ीसा सरकार जब इतना कर रही है तो हमें भी उनसे थोड़ा सबक सीखना चाहिए। और हमारे jharkhand वासियों के लिए, चाहे jharkhand के खिलाड़ियों की खिलाड़ियों के लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए।
आखिरी संदेश क्या देना चाहेंगे अपने टीम को? कल से शुरुआत होने वाला है, मैच है स्पेन के साथ।
आखिरी संदेश मैं यही देना चाहता हूँ हमारी भारतीय hockey टीम को कि जैसे प्रैक्टिस किए हैं, जैसे कोच आपको सिखाए हैं, उसी तरह आप जोश के साथ खेलिए और ये टीम को जिताने का ये पूरा पूरा ये सोच और जोश एक साथ होना चाहिए।
अब देखने वाली बात हुई कल जब स्पेन से भारत का मुकाबला होता है तो उसमें भारत की परफॉर्मेंस कैसी रहती है। न्यूज़ बाइस्कोप ले कैमरा पर्सन विकास के साथ नीरज कुमार, रांची।